धमतरी जीले में बीते तीन दिनों से बारिश हो रही है जिससे नदी नाले उफान पर है और कुछ जगहों पर बाढ़ जैसे इस्तिती बन रही है बता दे कि वहीं ग्राम छाजर केरा में स्टाव डेम के भर जाने से करीब 40 एकर धान फसल पानी में डूप गई ऐसे में किसानों को फसल बरबाद होने की चिंता सता रही है जिसके शिकायत किसानों ने जीला प्रशासन से करते हुए मुआवजा देने की मांग कर रही है वहीं किसानों का कहना है कि साले भाट नाला में गलत तरीके से स्टाव डेम सिचाई विभाग द्वारा बनाया गया है जिसके कारण से बीते तीन सालों से किसानों को भारी नुकसान उठाना पड़ रहा है किसानों का कहना है कि इस्टाब देम पूरी तरह से भर जाने के बाद भी उसका गेट नहीं खुला जाता जिसके कारण से फसल पानी में डूब जाती है मुई बहराल जीला प्रशासन किसानों की समस्या का जल्द समाधान करने की बात कह रहे हैं किसानी काम करता हूं समस्या एक ठन बात है कि साले भाट के जब ले डावेर्शन बनी से तब ले जहाजाए कि रखा है तुपान है और में मोरो खेत्फों से तेड़े का अभी दू बार बोड़ा रहों एक बार छिड़का पूँ उहु गलगे तब रोपा लगा उहु गलगे आपका करो यह के कलेक्टर का बताथन हम ना जदा वाज में बात करते हुं कि सान का duż दबाया बढ़ा अधिकारी मन बने का तह किसान के आवाज सुने वे बने शाथन दोया डाए वर्शन बनाया गया है माला में तो उस डाइवर्शन की हाइट जादा होने के काराण जाजहर कि रखा पचीश्ती से कर खेट तलाब की तरह पानी भरा हुआ है पूरा फसल सड़ गया है हम सासन से मौजा की मांग करने के लिए आए हैं और अगले साल के लिए डाइवर्शन की जो हाइट है हमारे ख टॉप टाइम को चलके विवाद है एक गाओं वाय लोग की फ्रसल में थोड़ी सी नुक्सान आ रहा है तो दूसरे गाओं वाय लोग में अगर पानी छोड़ देंगे तो वहां नुक्सान आ जागा तो उसका समाधार निकाल जाए